रूटीन का रूटीन क्या होना चाहिए? यह रूटीन तो हर बच्चों कर डिफेंट होता है कुछ वर्किंग होते हैं, कुछ नॉर्किंग होते हैं तो डिफेंट डिफेंट होगा और कुछ बच्चे सुबह पढ़ना चाहते हैं कुछ रात पर पढ़ना चाहते हैं, but time-based नहीं एक target-based routine होना चाहिए, जिसमें कि आप जब भी उठते हो, morning उठते हो, या शाम में जब भी आपका fresh mind होता, तो एक बर आप newspaper देख सकते हो, जिससे कि English और GK दोनों आपका concept clear हो जाए, अच्छे से पढ़ना चाहिए कि क्या चल कर सकते हो, मौक टेस्ट में उसके अच्छे से अनलाइस कर लो कि कौन सी topic आपकी weak है, कौन सी strong है, जो weak topic है, उसका जाके अच्छे से study कर लो, तक कि और वो concept rock-sodded हो सके, और उसमें कोई गल्तिया ना हो, और इसके साथ आप शाम में जाके revision कर सकते हो, कि आपने जिए है, त क्योंकि उस test exam में तब तक आपका दिमाग काम भी करेगा, जब तक और आप daily calculation आपके दिमाग में चल नहीं रहा हो, और इसके साथ कुछ-कुछ puzzle solve पढ़ो, और जिए तो है, जितना पढसों को और जितना revise कर सकते हो